नमस्कार, हमारे इस YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले तो आपको ढेर सारी बधाई नए नववर्ष की। अंग्रेजी नववर्ष है और ढेर सारी बधाई। 2022 आपके लिए जो है खुशियाँ लेकर आए, आप तरक्की करें, आपको इज्जत, धन दौलत, इज्जत जो है सब कुछ मिले। मैं भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ। तो सभी को जो है वो 2022 की जो है वो बधाई, ढेरों बधाई। और ये अंग्रेजी नववर्ष है, हमारा जो हिंदी नववर्ष होता है वो आपका चैत्र माह में जो है स्टार्ट होता है, यानी कि मार्च अप्रैल के एंड में जो है स्टार्ट होता है, मार्च के एंड में और अप्रैल के शुरुआत में जो स्टार्ट होता है, याद रखना है आपको। तो आज के इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश के कुछ CURRENT AFFAIRS करेंगे जो कि आपको HPAS EXAM में, naib tehsildar exam में और HPPSC exam में देखने को मिलते हैं। तो मैं इस वीडियो में आपको जो है वो सारे के सारे हिमाचल प्रदेश के जो गिरिराज में जो CURRENT AFFAIRS जो है वो हुए हैं वो आपको करवाऊंगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने GK TRICK APP को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे द्वारा यहाँ पे जो है वो naib tehsildar के लिए भी मैं बोल सकता हूँ कि जो है वो naib tehsildar के लिए भी जो है वो मैं यहाँ पे कोर्स चला रहा हूँ। तो HPSSC का जो है वो कोर्स है H P S, P S C exams के लिए। अभी मैं यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस करा रहा हूँ, तो आप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं बैच को। GK TRICK APP को डाउनलोड करना है, नंबर से आपने एनरोल करना है, then आपको बैच का सेक्शन देखने को मिलेगा, उसमें बैच के सेक्शन पर क्लिक करके पॉजिटिव पे साइन पे क्लिक करके आपने जो है GK TRICK जो है कोड डालना है, then आप एनरोल हो जाएंगे। शाम को पाँच बजे मैं डेली जो है लाइव क्लास लेता हूँ। अभी मैं यहाँ पे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति सब कुछ करा चुका हूँ, पार्लियामेंट पे चला हुआ है, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। और रिकॉर्डेड लेक्चर्स के साथ साथ आपको जो है यहाँ पे नोट्स भी मिलेंगे, तो आप उसको भी जो है वो देख सकते हैं। ठीक है, टेलीग्राम चैनल को भी जो है वो ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यहाँ पर मैं आज के वीडियो की पीडीएफ और जो है जो, जो भी नोटिफिकेशन होती है वो आपको यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है। अब यहाँ पे चलता हूँ मैं फर्स्ट CURRENT AFFAIRS के ऊपर। सबसे पहले तो याद रख, याद रखना है आपको स्वर्ण जयंती नारी संबल योजना। स्वर्ण जयंती नारी संबल योजना हिमाचल प्रदेश सरकार ने इस वर्ष के बजट में वरिष्ठ महिलाओं के लिए सामाजिक सुरक्षा पेंशन का दायरा बढ़ाने के उद्देश्य से स्वर्ण जयंती नारी संबल योजना शुरू की है। यहाँ पर हिमाचल प्रदेश सरकार ने बोला है कि जो आपका महिलाएं हैं, वरिष्ठ महिलाएं हैं, उनको सामाजिक सुरक्षा पेंशन उनका जो है बढ़ाया जाएगा और उसके लिए जो है स्वर्ण जयंती नारी संबल योजना जो है चलाई गई है। पैंसठ से उनहत्तर वर्ष तक की आयु सीमा की जो पात्र वरिष्ठ महिलाएं हैं वो इसके अंदर अंतर्गत आती हैं और उनको एक हज़ार रुपये प्रति माह जो है दर से जो है सामाजिक सुरक्षा पेंशन जो है प्रदान की जाएगी। तो नारी स्वर्ण जयंती नारी संबल योजना किससे संबंधित है? वो वरिष्ठ महिलाओं को जो है पैंसठ से जो उनहत्तर वर्ष के आसपास आ रही हैं उन महिलाओं को हज़ार रुपये प्रति माह जो है वो आ, सामाजिक सुरक्षा पेंशन जो है वो प्रदान की जाएगी इस योजना के तहत। तो ये हिमाचल प्रदेश की जो है योजना है, याद रखना है। अब याद रखना है कि गुड़िया हेल्पलाइन और Shakti button app, Shakti button app, Gudiya helpline और शक्ति बटन ऐप ऐप। देखो हिमाचल प्रदेश में जो है काफ़ी ऐसी वारदातें होती है जिसमें आपके जो है महिलाओं के साथ जो छेड़छाड़, हिंसक घटनाएं होती हैं। तो इन घटनाओं को रोकने के लिए सरकार ने गुड़िया हेल्पलाइन यानी कि एक नंबर जारी किया है, टोल फ्री नंबर है एक हज़ार इक्यानवे, एक हज़ार इक्यानवे इस नंबर को जारी किया है और साथ साथ में शक्ति बटन ऐप भी जो जारी की है ताकि अपनी जो शिकायतें हैं वो महिला यहाँ पे जाओ कर सकती है और हिंसक घटनाओं से जो खुद को बचा सकती हैं और खुद की सुरक्षा जो कर सकती है। तो गुड़िया हेल्पलाइन जो है हिमाचल प्रदेश और शक्ति बटन ऐप जो है हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो चलाई है। अब याद रखना कि होशियार सिंह हेल्पलाइन, होशियार सिंह हेल्पलाइन यहाँ लिखा हुआ है, होशियार सिंह हेल्पलाइन। यहाँ पे याद रखो प्रदेश में अगर कोई भ्रष्टाचार हो रहा है उस पर अंकुश लगाना है और आम लोगों को जो है स्वच्छ और पारदर्शी सुशासन प्रदान करना है, उस के लिए सरकार ने होशियार सिंह हेल्पलाइन एक हज़ार नब्बे जो है आरंभ किया है। तो यानी कि अगर करप्शन फ्री हिमाचल को बनाना है तो आप जो कंप्लेंट कर सकते हैं होशियार सिंह हेल्पलाइन एक हज़ार नब्बे पे। यानी कि कोई आपसे जो है रिश्वत ले रहा है, वारदातें जो है वो होती हैं इस तरह की, कहीं कहीं जगह कोई कोई अधिकारी जो है वो दे देता है, ले देता है, तो ऐसे में आप उनकी जो है वो शिकायत कर सकते हैं होशियार सिंह हेल्पलाइन एक हज़ार नब्बे पर। ठीक है, तो ये सरकार द्वारा जो है वो चलाई गई हेल्पलाइन से। नेक्स्ट देखिए, हिम केयर योजना। आपने सुना होगा आपका जो आयुष्मान भारत योजना है उसका नाम, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है उसका नाम, ये विश्व की सबसे बड़ी जो है वो हेल्थ योजना, हेल्थ इंश्योरेंस है, जिसमें आपको पाँच लाख तक का रुपए का जो है वो, जो है वो बीमा यहाँ पे इंश्योरेंस होने वाला है। ठीक है, अब जो इस स्कीम के, सेंटर की स्कीम के दायरे में नहीं आता है तो उसके लिए स्टेट ने जो हिमाचल प्रदेश सरकार ने जो हिम केयर योजना का जो है संचालन किया है। सरकार ने उन व्यक्तियों के लिए किया जो कि जो व्यक्ति आयुष्मान भारत योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं, इसके तहत अस्पताल में भर्ती होने पर पाँच लाख रुपए का तक का निःशुल्क उपचार जो है प्रावधान किया गया है। यहाँ पर यह बोला गया है कि हिम केयर योजना के बाद जो हिम केयर योजना में जो है वो एनरोल हो चुका है उसका जो है अस्पताल में पाँच लाख तक का जो है वो निःशुल्क उपचार हो सकता है, प्रावधान किया हो किया जा सकता है। ठीक है, बस शर्त है आपको जो है वो आपको हिम केयर योजना में जो है वो अपना नाम दर्ज कराना है। तो इसमें आप एनरोल करा लीजिए। एनरोल कराने के लिए आपको याद रखिएगा कि आप जो है वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं होने चाहिए। अगर आपके जैसे फादर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, मदर नहीं है, तो आप मदर के नाम पर जो है यहाँ पे एनरोलमेंट करवा सकते हैं। ठीक है, मदर के नाम का जो है हिम केयर योजना का जो है कार्ड बना सकते हैं। इस, इस मदर के जो कार्ड से आपको जो है सबको फायदा होगा, पूरी फैमिली को जो है फायदा होगा, याद रखना है। नई शिक्षा शिक्षा नीति 2020 को राज्य में लागू करने वाला हिमाचल प्रदेश देश का पहला राज्य बना है। याद रखो कि 2020 जो नई शिक्षा नीति आई थी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी, उसे हिमाचल प्रदेश जो है देश में जो है लागू करने वाला जो है पहला राज्य बना है, ये आपको याद रखना है। लेकिन इंप्लीमेंटेशन की बात करें तो अगस्त 2021 में जो आपका इंप्लीमेंटेशन कर दिया गया है कर्नाटक सरकार द्वारा और आपका मध्य प्रदेश सरकार द्वारा, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अब देखो कोविड टीकाकरण 100% कोविड टीकाकरण हो चुका है हिमाचल प्रदेश का, ये भी आपको याद रखना है। तो पहला स्टेट बना है जिन्होंने 100% जो कोविड टीकाकरण जो कर दिया है, ये भी आपको याद रखना है। अब देखो नई राहें नई मंजिलें, नई राहें मंजिलें जो, जो ये स्कीम है वो पर्यटन योजना है। ये कैसी है? पर्यटन योजना है। इसके तहत जो चांशल घाटी आपकी शिमला में, उसमें स्कीइंग और जंजहली और लारजी नामक स्थान पर वो पोंग डैम में आपके वाटर स्पोर्ट जो है विकसित की जाएंगे। यानी कि नई राहें नई मंजिलें जो है एक पर्यटन योजना की जो है स्कीम है। और इसके तहत कई जो ऐसे आपके जैसे चांशल है, जंजैहली है, लारजी है या पोंग डैम है, वहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स और स्कीइंग का जो है वो प्रावधान यहाँ पे किया जाएगा। तो यहाँ पे याद रखो, अगली जो है न्यूज़ है, हिमाचल प्रदेश की जो जल विद्युत क्षमता है वो सत्ताईस हज़ार चार सौ छत्तीस मेगावाट हो चुकी है और यह पूरे देश का हाइड्रो पावर क्षमता जो है वो पच्चीस प्रतिशत है, यानी कि पच्चीस प्रतिशत जो पूरे देश का है वो हम लोग हिमाचल प्रदेश वाले जो है वो पैदावार कर रहे हैं, हाइड्रो पावर क्षमता, ठीक है, हमारी इतनी है। सत्ताईस हज़ार चार सौ छत्तीस मेगावाट जो है हम जो है वो जल विद्युत उत्पादन जो है क्षमता जो है वो कर रहे हैं, याद रखना है आपको, याद रखिए। आगे चलते हैं, मुख्यमंत्री स्वावलंबन योजना। ये मुख्यमंत्री जो स्वावलंबन स्वावलंबन योजना है, ये एक तरह से युवा में उद्यमिता कौशल को बढ़ाना, उनका विकास करना और उनको सुधार स्वरोजगार जो है वो प्रदान करने के लिए स्कीम स्कीम है। याद रखिए कि अगर आपको मान लो बिजनेस करना है तो बिजनेस करने के लिए आपको पैसा चाहिए, तो पैसा कहाँ से आएगा? आप इस स्कीम में जो है एनरोल कर सकते हैं मुख्यमंत्री स्वावलंबन स्वावलंबन योजना के तहत, ठीक है। तो आप यहाँ से जाओ, खुद का जाओ एक बिजनेस कर सकते हैं और लोगों को स्वरोजगार जो है दे सकते हैं। तो ये आपकी स्कीम जो है काफ़ी लाभदायक लगी मुझे, तो इसको आप देखिएगा एक बार अच्छे से, इसके बारे में पढ़िएगा। पीडीएफ में आपको जो है आज के CRENT AFFAIRS का जो है टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो आप उसको ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। एंड आपको पता है कि naib tehsildar में आपको ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, तो आप मेरे साथ जो है रेगुलर जुड़िए रहिएगा, रेगुलर जो है जुड़े रहिएगा। और जगमोहन बलोखरा की जो सीरीज़ है वो जो है अगर आपने नहीं देखी है तो आप उसको देखिएगा, ठीक है। नौवा क्वेश्चन देखो यहाँ पे, नौवा जो नौवीं जो न्यूज़ है यहाँ पे, रासायनिक खादों के लिए और कीटनाशकों के उपयोग के लिए या प्राकृतिक खेती के लिए, देखो रासायनिक खादों को कम करना और कीटनाशकों का जो है वो कम प्रयोग करना, ठीक है, और प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए या जैविक कृषि को जो है बढ़ावा देने के लिए एक हिमाचल प्रदेश द्वारा सरकार द्वारा एक स्कीम चलाई गई है जिसका नाम है प्राकृतिक खेती खुशहाल योजना। प्राकृतिक खेती खुशहाल योजना यानी कि इसमें सरकार का मकसद ये होगा कि प्राकृतिक खेती की जाए और जैविक खादों का जो है जल्द से जल्द जो है ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग किया जाए, जो रासायनिक खादें हैं उनका कम उपयोग किया जाए। ये आपका जो है यहाँ पे क्राइटेरिया रहना चाहिए। प्राकृतिक खेती खुशहाल योजना जो है आपकी हिमाचल प्रदेश सरकार की है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना। मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना, देखो आप खेत में कुछ बोते हो, then उसके बाद क्या होता है कि बंदर या जो कोई भी पशु है उसमें जो है एंटर करके उसको जो है नष्ट कर देता है। तो ऐसे में सरकार ने मुख्यमंत्री खेत संरक्षण जो है योजना चलाई है। तो देखो जंगली जानवरों जानवरों व आवारा पशुओं की समस्या के से निपटने के लिए केंद्र द्वारा प्रायोजित ये स्कीम जो है वो केंद्र द्वारा प्रायोजित है, मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना चलाई गई है। याद रखें इसमें बाड़ लगाने इसके लिए जो है वो पैसा दिया जाएगा, ठीक है, ये आपको याद रखना। तो मुख्यमंत्री खेत संरक्षण योजना किसकी है? वो केंद्र द्वारा चलाई गई, केंद्र से द्वारा प्रायोजित की गई, नॉट चलाई गई, प्रायोजित की गई स्टेट की स्कीम है, हिमाचल प्रदेश स्टेट स्कीम स्कीम है, याद रखना है। स्वर्ण जयंती आश्रय योजना, याद रखिए स्वर्ण जयंती आश्रय योजना। देखो देखो, सबका अपना घर हो, किसी के पास अपना अपना घर नहीं होता है, तो सबका अपना घर हो, उनका ये सपना साकार करने के लिए सरकार ने स्वर्ण जयंती आश्रय योजना जो है वो चलाई है। ये आपको याद रखना है, सबको घर मिले, सबके पास जो है वो घर हो। तो याद रखना है कि चालू वित्त वर्ष में बारह हजार लाभार्थियों को आवास प्रदान किए गए हैं। कितने अभ्यर्थियों को, लाभार्थियों को? अब बारह हजार लाभार्थियों को जो है आवास प्रदान किए गए हैं। तो चालू वित्त वर्ष में यानी कि 2021-22 में बारह हजार लोगों को जाओ उनका जाओ खुद का घर जाओ दे दिया गया है। किस योजना के तहत दिया गया है? स्वर्ण जयंती आश्रय योजना के तहत दिया गया है। अब याद रखो प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, याद रखो कि जहां पर अनुसूचित जाति घनत्व जो है वो अधिक है, ठीक है, और वहां पर ढांचागत विकास करने के लिए, ठीक है, एक ये अद्वितीय योजना है, ठीक है, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना, ये आपको याद रखना है। तो इसका जो पायलट फेज था उसके तहत 225 गांव जो है आपके आदर्श ग्राम जो है वो घोषित किए गए हैं और प्रत्येक पंचायत को 21 लाख रुपए का जो है अनुदान दिया जा रहा है। ये आंकड़ा आप चेक कर लीजिएगा, मैंने तो चेक किया था, 21 लाख ही है। तो प्रत्येक पंचायत को जो है 21 लाख का जो है अनुदान यहाँ पर दिया जा रहा है, ये भी आपको याद रखना है। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना, ऐसी लड़कियां जो गरीब हैं और बेसहारा हैं उनको विवाह हेतु जो है वो इक्यावन हजार की अनुदान जो है सहायता प्रदान की जा रही है। तो मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के तहत गरीब व बेसहारा लड़कियों को इक्यावन हजार की अनुदान सहायता जो है प्रदान की जा रही है, ये भी आपको याद रखना है। अब मुख्यमंत्री शगुन योजना भी याद रखनी है आपको। शगुन क्या होता है? शादी में जो कार्ड देते हैं वो शगुन होता है ना, ठीक है। तो उसके तहत जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग एवं सामान्य बीपीएल वर्ग, ठीक है, से संबंधित अठारह वर्ष से अधिक आयु की कन्याओं को विवाह के समय इकतीस हजार दिए जाएंगे। यानी कि यहाँ पे शगुन योजना के तहत शगुन के रूप में जिनकी 18 वर्ष से अधिक उम्र है और वो विवाह योग्य हैं और वो S C, S T, B P L और O B C, general B P L में आती है, ठीक है, इस तरह से आती है, तो उनको इकतीस हजार रुपये जो है वो दिए जाएंगे, ठीक है। और याद रखो अटल आशीर्वाद योजना, देखो अगर कोई भी बच्चा जो है वो नवजात शिशु जो है वो हॉस्पिटल में जाओ या अस्पताल में जाओ पैदा होता है तो उसको बारह सौ रुपये की आगंतुक किट, जो जिसमें आपके जो क्रीम वगैरह, फेस जो आपके जॉनसन्स बेबी पाउडर वगैरह, घुट्टी वगैरह या फिर जो है आपके डायपर्स वगैरह होते हैं, वो सब उसको जो है वो बारह सौ रुपये की किट जो है वो आगंतुक किट जो है वो दी जाएगी अटल आशीर्वाद योजना के तहत, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट देखिए मुख्यमंत्री सहारा योजना, मुख्यमंत्री सहारा योजना। अब देखो कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं जो आर्थिक तौर पर कमजोर मरीज हैं, ठीक है, मरीज हैं, आर्थिक तौर पर जो कमजोर मरीज हैं, उनको तीन हजार रुपये की जो सहायता दी जा रही है मुख्यमंत्री सहारा योजना के तहत, ठीक है।
ये आपको याद रखना है। अब देखो सशक्त महिला योजना, सशक्त महिला योजना के तहत महिलाओं को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक किया जा रहा है। जो महिलाओं के अधिकार होते हैं और उनको जो चीज़ें करनी चाहिए, उनको क्या-क्या जो करना चाहिए, उनको जागरूक करने के बारे में यहाँ पे बात की, की गई है। सशक्त महिला योजना के तहत उनके अधिकारों के प्रति उनको जो है जागरूक किया जा रहा है सशक्त महिला योजना के तहत। तो ये भी हिमाचल सरकार की जो है अच्छी योजना है। आगे देखिए मदर टेरेसा असहाय मातृ संबल योजना, मदर टेरेसा असहाय मातृ संबल योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे जीवन व्यापन कर रही महिलाओं को उनके दो नाबालिग बच्चों के पालन पोषण के लिए छह हजार रुपये, छह हजार रुपये प्रतिवर्ष प्रति बच्चे की आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है। याद रखो कि एक महिला है, ये महिला है आपकी और ये गरीबी रेखा से जो है नीचे है, ठीक है, गरीबी रेखा से नीचे, इसके दो बच्चे हैं, दो लड़के हैं या दो लड़कियां हैं, नाबालिग हैं, तो छः हजार रुपये जो है वो उसको सालाना प्रतिवर्ष जो है वो प्रति बच्चा दिए, दिए जाएंगे। यानी कि इसको जो है वो छः हजार रुपये और इसको भी जो है दूसरे बच्चे को भी छः हजार रुपये जो है प्रतिवर्ष जो है वो प्रति बच्चा जो है दिए जाएंगे। ये आपको याद रखना है। अब देखो पंचवटी योजना, गांव में आपके जो है वो वरिष्ठ नागरिकों के लिए पार्क यहाँ पे जो है और बगीचे जो है विकसित किए जाने की बात की गई है। तो पंचवटी योजना किसकी है? हिमाचल प्रदेश सरकार की है, ये भी आपको याद रखना है। अब एक इंडिया टुडे के जो समूह है आपका, उसका एक सर्वे था जिसका नाम है मोस्ट इंप्रूव्ड, इंप्रूव्ड की जगह यहाँ पे big states in health, most improved big states in health survey में हिमाचल प्रदेश देश भर में जो अव्वल रहा है, ठीक है। Most improved big states in health में जो हिमाचल प्रदेश जो स्टेट है आपका वो पूरे देश भर में जो अव्वल रहा है। तो ये कुछ आपकी ट्वेंटी न्यूज़ थी जो CRENT AFFAIRS से आपको जो है देखने को मिल सकती है। तो आज जो है वो मैंने आपको जो है ये CRENT AFFAIRS जो वीकली CRENT AFFAIRS जो कवर, कवर अप करा दिया है। और आपको पता है कि सत्ताईस तारीख को जो है वो दिसंबर में सरकार का जो है वो कार्यकाल पूरा होता, तो उसकी जो है न्यूज़ दी, न्यूज़ थी। और आपको पता है कि आपके गिरी रिवर पर जो प्रोजेक्ट बन रहा है, रेणुका जी बांध परियोजना, परियोजना बन रही है, ठीक है। और भी जो लुहरी प्रोजेक्ट बना है, धोला सिद्ध जो प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट बन रहा है, चूड़धार के लिए जो है आपका रोपवे बन रहा है। काफ़ी सारी जो है इतनी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो ये आपको जो है नोटिस कर लेनी है, कहीं पे जब कहीं पे भी नोट कर लेनी है। टेलीग्राम पे मैं इसका जो है पीडीएफ दे दूंगा आपको। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही है, कल फिर मिलता है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।